हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, आप देख ही रहे हैं कि यहाँ किस तरह से जो है फूलों से पूरा बगिया भरा हुआ है और यहाँ जो है डहलिया के मोस्टली जो फूल है वो खिल रहे हैं। इसके अलावा जो पिटूनिया है सामने देख रहे हैं और उस तरफ को भी बहुत सारे हैं, तो इनके भी गार्डन इन्होंने किया है। इसके अलावा कुछ जो गेंदे वगैरह हैं वो भी लगाए हैं और इक्का दुक्का दूसरे फूल भी लगाए हैं। तो किस तरीके से इनको लगाया है, क्या-क्या लगाया है, कैसे-कैसे वेस्ट मटेरियल का यूज़ किया है, चलिए आज के वीडियो में देखते हैं। दोस्तों, ये जो खूबसूरत सा गार्डन आप देख रहे हैं ये दुर्गापुर में रहने वाले सुप्रिया जी का गार्डन है और बहुत ही सुंदर सुंदर फूलों से यहाँ पर उन्होंने भर रखा है। यहाँ पर मैं अगर दिखाऊं तो देखिए डहलिया के कितने सारे फूल जो है लगा रखे हैं और डहलिया एक से बढ़कर एक जो है यहाँ पर हो रहे हैं। मोस्टली जो कलर है इसमें वो इस समय इनके रेड ही है और ये सब जो है एक ही पौधे से इतने सारे पौधे बनाए हुए हैं। इसके अलावा भी कई जगह और भी डहलिया उन्होंने लगा रखा है इक्का दुक्का, लेकिन एक जगह जहाँ यहाँ बीच में उन्होंने रखा है तो बहुत ही सुंदर और चारों ओर से ये भर गया है। देखिए एक से बढ़कर एक जो फूल है वो यहाँ पर खिल रहे हैं और इसके अलावा जो है एक येलो कलर जो है उसमें भी इनके पास आ गया है। येलो कलर काफ़ी ब्राइट है और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। डहलिया में दोस्तों जो मोस्टली इन्होंने यूज़ किया है तो इसमें जो है गमले भी इन्होंने यूज़ किए हैं जो कि सीमेंटेड है। यहाँ से मैं अगर दिखाऊं तो ये सारे के सारे जो है बारह इंच के सीमेंट के पॉट का इन्होंने यूज़ किया है। और इसके अलावा जो है इन्होंने बहुत सारे जो ग्रो बैग है उसका यूज़ किया और ये जो ग्रो बैग है घर में ही उन्होंने कट्टों से तैयार किया है। कोई ग्रो बैग भी असल में नहीं है, ये केवल और केवल जो कट्टे हैं, कोई चावल का कट्टा है, कोई सीमेंट का कट्टा है, तो इन्हीं सब चीज़ों में इन्होंने लगाया है और इसी में देखिए कितने सुंदर फूल जो है खिल रहे हैं। इसके अलावा भी इन्होंने जो भी वेस्ट मटेरियल है, इस तरह का जो डिब्बा वगैरह होता है और पॉलीथीन वगैरह है, तो इन सब का जो है यूज़ किया है और इसी में भी जो है डहलिया के फूल और दूसरे फूल लगा दिए हैं। देखिए कितने सुंदर सुंदर यहाँ पर लग रहे हैं, पूरा छत ऐसा लग रहा है कि इन्हीं से ही भरा हुआ है। और डहलिया के अलावा मैं अगर दिखाऊं तो इसके अलावा पिटूनिया भी है, लेकिन वहाँ पर हम बाद में जाएंगे, पहले इसको देखते हैं। ये जो है बहुत सुंदर सा गुड़हल लगा हुआ है और ये गुड़हल भी जो है ब्रांच से ही इन्होंने तैयार किया है। कहीं भी जाती हैं थोड़ा-थोड़ा जो ब्रांच है वो इन्होंने इकट्ठा करना शुरू कर दिया है, उसी की कटिंग से ही ये जो बगीचा है इनका तैयार होना शुरू हो गया है।
अभी बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं गार्डनिंग को इनके, लेकिन जो भी चीज़ें हैं ये खरीदती नहीं हैं, ये बस जो है इधर उधर से ला करके लगाती हैं। ये जो आप देख रहे हैं देसी पिटूनिया है और इसको बीजों से बड़े आसानी से तैयार किया जा सकता है। अगर मैं इधर दिखाऊं तो इस तरफ को जो है कुछ पॉपी के फूल भी जो है खिल रहे हैं। ये सिंगल पॉपी है और इसमें ही जो है डबल पॉपी भी आते हैं। दोस्तों अगर मैं यहाँ पर इनकी बात करूँ, जो ये वाले फूल है ख़ास तौर से, तो इनको जो है मोस्टली इनके नीचे जो है कुछ राइजोम रहते हैं। जब ये पौधे सूख जाएंगे कुछ दिनों के बाद तो इसके नीचे जो है कुछ ना कुछ राइजोम यानी कि जो आलू के जैसे होते हैं वो आपको जड़ों में मिलेगा। तो उसी को अगर आप रहने देंगे साल भर भी पूरा, तो उससे फिर नए पौधे निकलेंगे। ये पौधे तो जो है आपके सूख जाएंगे, लेकिन जो नए पौधे हैं वो रह जाते हैं। तो उन्हीं नए पौधों की कटिंग लेकर के आप जो है सितंबर अक्टूबर में लगा देंगे तो उससे फिर जो है नए पौधे तैयार हो जाएंगे। और चाहे तो इसके जो बल्ब होते हैं या जो राइजोम होते हैं उसको भी आप निकाल करके अलग-अलग करके जो है गमलों में उस समय लगा सकते हैं। तो ऐसे में आपके एक ही पौधे से बहुत सारे जो पौधे हैं वो तैयार हो जाते हैं। दोस्तों इस जगह पर मैं अगर डहलिया को दिखाऊं तो यहाँ पर जो है एक थर्माकोल की पेटी का यूज़ किया है जो कि काफ़ी पुराना है, लेकिन पौधा देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और दूर सड़क से जिस समय मैं आ रहा था तो वहीं से मुझे जो है लाल लाल सुंदर फूल ये दिखाई देगा और तभी मैं इनके छत पर आया। इसके अलावा जो है यहाँ पर ये वाला जो डहलिया है इसको आप देख सकते हैं कि ये भी जो है कितना ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है, और जबकि ये कोई खास पॉट में लगा हुआ नहीं है, बस छोटी सी ये जो बाल्टी है पेंट की तो वही वाली बाल्टी है। इसमें मुश्किल से पाँच या छः लीटर पेंट जो है आता होगा और मुझे लग रहा है कि पाँच लीटर की ही बाल्टी है, तो उसी में जो है ये कर दिया है। तो इसमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। इसके अलावा मैं अगर यहाँ पर दिखाऊं तो गेंदा देखिए कितने सारे लगे हुए हैं और ये भी छोटे-छोटे जो वेस्ट मटेरियल है, कोई जो है पॉलीथीन है तो उसी में हो रहे हैं। देखिए ये सब जो है पॉली बैग में लगा हुआ है और जिस पॉली बैग में कि आप नर्सरी से लाते हैं तो उसी तरह के पॉली बैग का यूज़ किया है और ये सब जो है कटिंग से ही इनके लगाए हुए हैं। इसके अलावा लड्डू गेंदा मैं अगर यहाँ पर दिखाऊं तो देखिए कितने ज़्यादा भर चुके हैं लड्डू गेंदा से। और ये सब भी जो है बारह इंच का जो सीमेंट का पॉट होता है उसी में ही लगे हुए हैं। इसको कटिंग से लगाना बहुत ही आसान होता है। इसको अगर एक पौधा भी अगर आपको इसका मिल जाता है तो उसकी कटिंग ले ले करके आप लगा सकते हैं। जनवरी फरवरी में भी आप इसकी कटिंग को लगाते हैं तब भी नए पौधे तैयार होते हैं और वो जो है फ्लावरिंग करने लगते हैं।
और इसके अलावा जो है यहाँ पर मैं अगर दिखाऊं तो तसले में देख रहे होंगे कि पिटूनिया से पूरा भरा हुआ है, चारों ओर से जो है इस तरह का वेस्ट ये तसला है और इसमें जो है पिटूनिया पूरी तरह से भर गया है। तो ऐसे अगर इतना बड़ा तसला हो तो दो पौधे लगा देंगे तो बहुत सुंदर लगेगा और दो अगर कर अलग-अलग कलर के पौधे लगाएंगे बिल्कुल अपोजिट कलर में तो देखने में ये और भी सुंदर हो जाता है। दोस्तों अगर मैं इस पिटूनिया को दिखाऊं तो ये पूरी तरह से जो है रेड कलर का है और यहाँ पर भी जो है कप का यूज़ किया गया है प्लास्टिक का, जो कि वेस्ट हो रहा था, इधर उधर से फट गया था। देखिए ये फटा पुराना है बिल्कुल और इसी में जो है ये फूल हो रहे हैं। हालांकि इस समय दोपहर बाद का समय है, लगभग इस समय जो है तीन बजे का समय हो रहा है, तो थोड़ी सी मुरझाहट जो है फूलों में है और बहुत सारे फूल जो है ये ख़राब भी हो रहे हैं। तो इस तरह के फूलों को जो है इस तरह से तोड़ते रहना बेटर है। जब आप इस तरह से पिंचिंग करके हटा देते हैं तो नए-नए फूल जो है आते रहते हैं, तो उससे आपका पौधा भी देखने में सुंदर लगता है और बिल्कुल जो है साफ सुथरा भी रहता है और ऐसे में जो है नए-नए कलियों को खिलने का भी मौका मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें से बीज बनाना चाहते हैं इन पौधों के तो उसके लिए आपको जो है क्या करना होगा कि ये जैसे सूखे फूल है तो ऊपर ऊपर से ही बस इसको आप हटा दें और नीचे से यहाँ से जो है बीज बनते रहेंगे अंदर का, बल्कि आप इसको नहीं भी हटाएंगे तो ये जो है आप सूखने दीजिए, अपने आप बीज जो है निकल करके यहाँ से बड़े होकर के आने लगेंगे। तो इन बीजों को भी रख सकते हैं, लेकिन बीज अगर आप रखेंगे किसी पौधे में तो फिर वहाँ पर उस पौधे में फ्लावरिंग कम होती है और पौधा अपना पूरा जो एनर्जी है वो बीज को बनने में लगा देता है। तो इसलिए ध्यान रखें कि बीज कहीं जो है एक दो बीज ही जो है रखें, बहुत ज़्यादा सब जगह से बीज रखने की ज़रूरत नहीं है, बस जितनी ज़रूरत हो उतना ही बीज आप रखें। और इन बीजों को जो है थोड़ा सा लेट आप बोए, चाहे तो आप दिसंबर या जनवरी में जो है कर सकते हैं, दिसंबर में लगाएंगे बेटर है क्योंकि उस समय ठंडक भरपूर मात्रा में होती है, तो ऐसे में ये ग्रो भी करता है। तो पिटूनिया के ये जो हाइब्रिड है इनको आप कैसे लगाएंगे इस पर जो है वीडियो ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ, चाहे तो चैनल पर जाकर के आप विजिट कर सकते हैं और उसको देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर भी दिखाऊं तो कुछ वेस्ट मटेरियल का यूज़ जो है किया है। अभी फूल जो है आने की शुरुआत हो ही रही है, कलियाँ इसमें बन गई है और कोई यहाँ पर दही का डिब्बा देख रहे हैं तो कोई जो है और कोई कनस्तर है, पेंट का डिब्बा है, तसले वगैरह है, या इस तरह के जो डलिया वगैरह होते हैं तो इन सब का यूज़ पॉट के रूप में किया है। तो इन सब में भी गार्डनिंग को जो है किया जा सकता है। अब जो है ये जो इतने सारे फूल खिल रहे हैं तो इसमें मिट्टी कौन सी तैयार कर रही हैं वो उसको थोड़ा सा हम देखते हैं। देखिए यहाँ पर जो है ये गमला भर रहे हैं दोबारा से, तो इसमें जो है पुराने गमले की ही जो है मिट्टी है और कुछ जो है गोबर की खाद और जो वेस्ट खाद है वो सब चीज़ें पुराने जो किचन वेस्ट है उन सब चीज़ों का यूज़ करते हैं। मिट्टी इस तरह से देखिए ये रख देते हैं सूखा सूखा करके कट्टों में भर करके। दोस्तों यहाँ पर अगर दिखाऊं तो ये वाला कट्टा जो है खाद का है और इसमें जो है जो मुर्गी का खाद है, यानी कि मुर्गी का जो लीटर कहलाता है, तो वही वाली खाद इसमें है। तो इस तरह के खाद का भी यूज़ किया जा सकता है, थोड़ा सा बशर्ते पुराना हो, और जो भी किचन वेस्ट है उसी का बीच बीच में जो है यूज़ करती है। इन्हीं को जो है मिला मिला करके इस पॉट में भरा जाता है और उसी से ये सारी गार्डनिंग इनकी हो रही है। तो घर में कोई भी चीज़ आपके पास हो, चाहे आप किचन वेस्ट का यूज़ करना चाहे या गोबर की खाद का, या अगर पोल्ट्री वगैरह हो आपके पास तो पोल्ट्री के खाद का भी यूज़ किया जा सकता है। और बेटर है कि आप मिट्टी को सुखा करके फिर उसके बाद ये खाद जो है इसमें मिला करके उसको कुछ समय तक रख दे, महीने दो महीने जितना टाइम आप उसको रखेंगे तो वो उतना ही बेटर होता है। साथ में अगर सरसों की खली का जो पाउडर है वो मिलाना चाहे तो वो भी आप मिला सकती हैं और मिला करके उसको एक महीने के लिए रख सकते हैं, या पहले से आप मिट्टी तैयार करके रख दें और फिर जो है आप पौधों को लगाएं तो उससे जो है बहुत अच्छी फ्लावरिंग फिर आपको देखने को मिलेगी। तो उम्मीद है दोस्तों ये जो छोटे-छोटे प्रयास है, छोटे-छोटे गार्डन हैं, इससे आप ज़रूर इंस्पायर होते होंगे और आपके घर में जो भी वेस्ट है उसका यूज़ जो है आप गार्डनिंग में करके अपने छत को खूबसूरत बना रहे होंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए विदा और देखते रहिए Hamari Bagiya. नमस्कार।